Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. English grammar में gender एक बहुत ही कॉमन सा, एक बहुत ही सामान्य सा टॉपिक है, लेकिन इनसे रिलेटेड जब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हमको, जिनके आंसर में हम कंफ्यूज हो जाते हैं। इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट रूल्स जिनसे बहुत ही आसानी से आप gender के जो क्वेश्चंस आते हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, व्यापम में या किसी भी तरह के कोई भी competitive exams में gender के जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो एडवांस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। कॉमनली जो भी वर्ड्स होते हैं उनके तो आपको फेमिनिन जेंडर्स आपको पता होता है, ठीक है, लेकिन बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो एडवांस लेवल के वर्ड्स होते हैं जिनका फेमिनिन gender आपको पता नहीं होता और उन क्वेश्चंस में आप मात खा जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि कौन-कौन से ऐसे वर्ड्स है जो competitive exams के व्यू से इंपॉर्टेंट होगा और ज़्यादातर आपके एग्जाम से पूछने की संभावना रहेगी। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल में है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपके एग्जाम में जितने भी पॉइंट्स के, जितने भी नंबर के English Grammar के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, सारे क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन करवाएंगे और जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, सिर्फ उन्हीं कंटेंट से आप लोगों को, अ, रूबरू करवाएंगे और आप लोगों को पढ़ाएंगे। देखिए, हम आज अब देखने वाले हैं कि जो, जो gender है, है ना, उनके कौन-कौन से बेसिक रूल्स है चेंज करने का। पहले भी बेसिक रूल्स है, बेसिक पॉइंट, पॉइंट्स है, उन सभी को देखेंगे। उनके साथ ही साथ जो एडवांस लेवल के और इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी आखिरी में हम डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। सबसे पहले तो gender की जब हम बात कर रहे हैं तो gender क्या होता है? Gender मतलब होता है हिंदी में लिंग। बेसिकली हम दो तरह के gender देखते हैं, एक तो होता है Masculine gender और एक होता है feminine gender. न्यूट्रल gender भी एक होता है, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे आगे, ठीक है। लेकिन फिलहाल हमको देखना है दो तरह के gender, Masculine और फेमिनाइन, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला रूल आप देख लेंगे, रूल नंबर वन देखो। जब Masculine gender को Masculine नाउन भी आप बोल सकते हो क्योंकि नाम ही होता है बेसिकली, है ना। नाउन क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि नेम ही होता है किसी ना किसी चीज़ का, इस कारण से नाउन, है ना। तो Masculine नाउन या Masculine gender के बाद ई डबल एस लगाने से फेमिनाइन नाउन बनाया जाता है। बहुत ही और सबसे जो कॉमन रूल है वो क्या बोलता है, किसी भी नाम को ई डबल एस लगा देते हैं ना, तो बेसिकली क्या बन जाता है, फेमिनाइन नाउन या feminine gender बनता है, है कि नहीं। चलो, जैसे ऑथर है, ऑथर में हमने क्या लगा दिया, ई डबल एस लगा दिया तो ऑथरेस हो गया, ठीक है। लेखक का क्या बन गया, लेखिका। उसी तरह से पोएट में अपन हम ई एस लगाएंगे तो पोएटिस बन जाता है, है ना। हॉस्ट में अगर हम ई एस लगाएंगे तो वो हो जाएगा हॉस्टेस, ठीक है। बहुत सारे अलग अलग रूल्स हैं जो हम देखने वाले हैं और तरीके हैं देखने वाले हैं, प्लस कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स जो एग्जाम की यूज से इंपॉर्टेंट है वो देखने वाले हैं लास्ट में, ठीक है। तो पूरा वीडियो एक बार जरूर देख लीजिएगा। जीव क्या हो, क्या, क्या हो जाएगा, जेविस। अब जीव क्या होते हैं, अभी का जाति, यहूदी प्रजाति के जो लोग होते हैं ना, उसको बोलते हैं जीव, और उसके जो फेमिनाइन है उसको जेविस बोला जाता है, ठीक है। ये ऐसे वर्ड्स है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। मेयर का क्या होगा, मेयरेस होगा, ठीक है। मेयर का क्या होगा, मेयरेस होगा। पोएट का हो जाएगा पोएटिस, जैसे कि हमने देखा। ट्यूटर, ट्यूटर मीन्स होता है शिक्षक या पढ़ाने वाला, तो ट्यूटरिस बोलेंगे, ठीक है। जो फीमेल ट्यूटर है उसको क्या बोलेंगे, ट्यूटरिस बोलेंगे। शेफर्ड, शेफर्ड मीन्स होता है, अ, पशु चराने वाले हो जो, जो होते हैं ना, गडेरिया जिसको आप बोल सकते हैं, तो उसको बोला जाता है शेफर्ड। और उसका फेमिनिन क्या होगा, शेफर्ड, अ, शेफर्डिस, शेफर्डिस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, शेफर्डिस, ठीक है। ई एस बस लग रहा है लास्ट में, शेफर्ड का शेफर्डिस, ठीक।
जाइंट, जाइंट मीन्स होता है बहुत ही बड़ा विशाल दानव, है ना, विशाल या दानव। तो जाइंट का क्या हो जाएगा? जाइंटस। क्या हो जाएगा? जाइंटस, ठीक। चलिए हमारा अगला वर्ड है एयर। एयर मीन्स होता है, एयर मीन्स होता है उत्तराधिकारी, एच ई आई आर, है ना, यहाँ पर एच साइलेंट होता है। एयर मीन्स क्या होता है? उत्तराधिकारी, और इसका फेमिनाइन Gender हो जाएगा एयर्स, ठीक है। लॉयन का होता है लॉयनस, प्रिस्ट का होता है प्रिस्टिस, और टेलर का होता है टेलरस, ठीक है। ये तो, तो ये कुछ कॉमन वर्ड्स हुए, कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स भी थे इसमें, ठीक है। ये इस तरह से चेंज होंगे। चलिए आगे हम देखेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट वर्ड्स को। तो पहले हमने देखा कि ई डबल एस लगाकर कौन कौन से किस तरह के वर्ड्स होते हैं जिसको आ, किस में चेंज किया जाता है, फेमिनाइन Gender में चेंज किया जाता है। अब हम चलिए देख लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट वर्ड्स जिसमें आ, कुछ रूल्स डिफरेंट होंगे। क्या इसमें डिफरेंट होगा देख लो। कुछ केसेस में ना Masculine नाउन के अंतिम वॉवेल एवं उनसे पहले आने वाले कॉन्सोनेंट को हटाकर ई डबल एस जोड़ने से भी फेमिनाइन नाउन बनते हैं। उसमें हमने क्या किया, किसी भी तरह का कोई चेंजेस नहीं किया था, सिर्फ आखिरी में ई डबल एस जोड़ रहे थे, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, कुछ जो वर्ड्स होंगे ना उसको हटाकर ई डबल एस जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। वावेल एवं उनसे आने पहले आने वाले कॉन्सोनेंट को हटाकर बोला गया है। देखो जैसे यहाँ पर क्या लिखा है, पहला आप देख पा रहे होंगे एक्टर, एक्टर है ना, एक्टर का क्या बनता है फेमिनिन, एक्ट्रेस बनता है। क्या बनता है? एक्ट्रेस। मतलब किसको हटाया गया है भाई यहाँ पर, याद रखेंगे। अब देखो इस तरह के क्वेश्चन जब पूछेंगे तो एक ना कंफ्यूजन हो सकता है। एक्टर में ए सी टी ओ आर होता है, लेकिन जब हम एक्ट्रेस बनाते हैं ना तो ओ नहीं लगता यहाँ पर। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, और नया बात है बहुत सारे लोगों के लिए। एक्टर में जब एक्ट्रेस लगाएंगे तो एक्ट्रेस नहीं होके एक्ट्रेस हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे देख लो उसी तरह से बेनिफिक्टर है एक वर्ड, है ना, बेनिफिक्टर। बेनिफिक्टर का भी वैसी होगा जैसे एक्टर का हुआ बेनिफिक्ट्रेस, ठीक है। क्या हो जाएगा? बेनिफिक्ट्रेस, उपकार करने वाले, ठीक है। हंटर मीन्स होता है शिकारी, और हंटर का जब हम फेमिनाइन Gender बनाते हैं तो वो होता है हंट्रेस। और हंट्रेस में आया क्या, यहाँ पर जो ई था ना उसको हटा दिया जाता है, है ना, क्या हो जाएगा? हंट्रेस। एक्चुअल में हंटरेस नहीं बोला जाता, हंट्रेस बोला जाता है। इस कारण से वो जो यहाँ पर ई ओ ये जो वावेल्स आते हैं उसको हटा दिया जाता है, ठीक है। प्रिंस का भी उसी तरह होगा, प्रिंस का क्या हो जाएगा भाई? प्रिंसेस हो जाएगा। क्या होगा? प्रिंसेस। अब यहाँ पर क्या हटाया हो, कुछ हटाया नहीं है भाई, सिर्फ ना डबल एस बस लगा दिया। अब डबल एस बस क्यों, ई और डबल एस क्यों नहीं, क्योंकि ई तो पहले से लगा था, है ना, ई तो पहले से लगा था, इस कारण से क्या हो गया, प्रिंस का क्या हो गया, प्रिंसेस हो गया, ठीक है। वेटर का क्या हो जाता है, वेट्रेस हो जाता है। वेटर का क्या होगा, वेट्रेस होगा। वेट्रेस में क्या किया गया, ई हटा यहाँ पर भी, है ना, और ई डबल एस इधर लग गया है, ठीक है, वेट्रेस हो जाएगा। एम्बेसडर का क्या हो जाएगा, एम्बेसड्रेस हो जाएगा। एम्बेसड्रेस में क्या हुआ है, डी ओ आर जो था ना यहाँ पर, डी ओ आर, उसमें से ओ को हटा दिया है ना, एम्बेसड्रेस हो गया है, ठीक है। डायरेक्टर, डायरेक्टर का भी डायरेक्ट्रेस क्या होगा, डायरेक्ट्रेस, डायरेक्ट्रेस होगा।
ठीक है, होता वही है, डायरेक्टरेज नहीं होता, फिर डायरेक्टर बोल रहे हैं, फिर इसको डायरेक्टरेज नहीं बोल के डायरेक्ट्रेज बोल देते हैं, इसका आंसर है डायरेक्टली यहाँ पर जो वॉवेल रहता है ना उसको हटा देते हैं, डायरेक्ट्रेज, ठीक है। निग्रो, निग्रो एक जनजाति है, अफ्रीकन जनजाति, इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो निग्रो का क्या हो जाएगा, निग्रेज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, निग्रेज हो जाएगा। टाइगर का क्या होता है, टाइग्रेस होता है, टाइगर का क्या होता है, टाइग्रेस। चलिए अब हम चलेंगे रूल नंबर थ्री में। रूल नंबर थ्री क्या बोल रहे हैं वो एक बार देख लीजिए। कुछ केसेस में मैस्कुलिन जो नाउन के शब्दों में कुछ चेंज किया जाता है एवं अंत में ई एस लगाने पर भी फेमिनाइन नाउन बन जाते हैं, ठीक है। मतलब मैस्कुलिन नाउन की जो शब्द होते हैं ना उसमें कुछ चेंज, अब क्या चेंज करेंगे वो एक बार और देख लेते हैं, कुछ अलग टाइप के एग्जाम्पल। आप देख पा रहे होंगे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, है ना, जैसे एम्परर, एम्परर मीन्स क्या होता है, राजा। ये कुछ ना बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, ठीक है। एम्परर मीन्स होता है राजा, और एम्परर में ना हम एम्प्रेस लगा के क्या बनाते हैं, फेमिनिन बनाते हैं, एम्परर का एम्प्रेस, ठीक है। यहाँ पर क्या चेंजेस किया गया है, यहाँ पर ओ आर को हटाकर ई डबल एस लगाया गया है ना। गवर्नर का क्या हो जाएगा, गवर्नेस हो जाएगा। गवर्नर का क्या हो जाएगा, गवर्नेस हो जाएगा। स्पेलिंग में भी आप ध्यान देंगे, है ना। डक का क्या होता है, डचेस होता है। अच्छा यहाँ पर ना विशेष बात ये, ठीक है, ड्यूक क्या क्या हो जाएगा, डचेस हो जाएगा। ड्यूक किसको बोलते हैं भाई, ड्यूक ना एक तरह का पदवी है, ठीक है। ड्यूक क्या है, एक तरह का पदवी, एक राजकुमार होता है वैसे इसका मीनिंग, जो अपन ये बोल सकते हैं ब्रिटिश उसमें एम्परर में, है ना। ड्यूक किसको बोलते हैं, राजकुमार को। तो ड्यूक का क्या होगा, डचेस हो जाएगा। ड्यूक का फेमिनिन क्या हो जाएगा, डचेस। इस ये ना क्वेश्चन कई सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। ड्यूक वाला D U C D U K E duke, duke का डचेस याद रखेंगे आप, ठीक। डचेस कैसे बनेगा, D U C H E double S, duchess, ठीक। गॉड का क्या होता है, गॉडेस होता है, आप सबको पता है। डी को डबल करके ई एस लगा देते हैं, डी को डबल करके क्या करते थे, ई एस लगा देते हैं, है ना। मास्टर का क्या हो जाएगा, मास्टर का हो जाएगा मास्ट्रेस, ठीक है। मास्टर का क्या हो जाएगा, मास्ट्रेस। सॉर्सरर का क्या हो जाएगा, सॉर्सरेस हो जाएगा। सॉर्सरर मीन्स क्या होता है, जादूगर होता है। सॉर्सरर मीन्स जादूगर, और उसका क्या हो जाएगा, सॉर्सरेस हो जाएगा, ठीक है। रूल नंबर फोर में हम चलेंगे। आ, कुछ केसेस में ना कंपाउंड मैस्कुलिन नाउन के फर्स्ट अथवा सेकेंड शब्द में कुछ परिवर्तन किए जाते हैं। कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो कंपाउंड नाउन होते हैं ना, कंपाउंड नाउन आई होप आपको पता होगा, ऐसे नाउन जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बना हो, है ना। जैसे उनमें क्या करेंगे, फर्स्ट अथवा सेकंड शब्द में कुछ परिवर्तन करेंगे, चेंजेस करेंगे, ठीक है। देखो कौन कौन से चेंजेस है भाई। जैसे एक यहाँ पर एग्जांपल आप लोगों को दिख रहा होगा, मैन सर्वेंट, क्या दिख रहा है, मैन सर्वेंट, है ना। मैन सर्वेंट को हम जब फेमिनाइन बनाएंगे तो मेड सर्वेंट वो हो जाएगा। मैन सर्वेंट का फेमिनाइन क्या होगा, मेड सर्वेंट होगा। मेड मीन्स होता है नौकरानी, है ना। चलिए अगला है वॉशरमैन। वॉशरमैन का क्या होगा भाई, वॉशरमैन का हो जाएगा वॉशर वुमेन, है ना। वॉशरमैन का क्या हो जाएगा, washer women. Buck rabbit, buck rabbit का क्या हो जाएगा, डो रैबिट, ठीक है। ब्रदर इन लॉ का क्या हो जाएगा, sister in law. He bear का होता है she bear. Bull calf का होता है काउ काफ, बुल काफ का क्या होगा, cow calf. Jack Jack ass का होगा होगा जेनी एश, और हेड मास्टर का हो जाएगा हेड मिस्ट्रेस। अच्छा यहाँ पर आप देखेंगे हेड मास्टर का हेड मास्ट्रेस नहीं बल्कि हेड मिस्ट्रेस हो जाएगा, हेड मिस्ट्रेस हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे आप। मिल्क मैन का होगा मिल्क मैड। अच्छा ये यहाँ पर आप ध्यान देंगे आप, ये ना बहुत इंपॉर्टेंट आप लोगों को दिख रहा है। मिल्क मैन का ना ज्यादातर लोग सोचेंगे मिल्क वुमेन, लेकिन मिल्क मैन का मिल्क वुमेन नहीं बल्कि मिल्क मेड होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। पोस्ट मास्टर का क्या होगा भाई? पोस्ट मिस्ट्रेस, मतलब जहां भी मास्टर होगा ना उसका फेमिनाइन क्या होगा? मिस्ट्रेस होगा, है ना। तो पोस्ट मास्टर का पोस्ट मिस्ट्रेस हो गया। पीकॉक का होता है पी हैन, लैंड लॉर्ड का होता है लैंड लेडी, ये भी इंपॉर्टेंट है। लैंड लॉर्ड का क्या होगा? लैंड लेडी होगा। फादर इन लॉ का क्या होगा? Mother in law. Step mother का क्या हो जाएगा? स्टेप फादर का स्टेप मदर। ही गॉड का हो जाएगा शी गॉड। कॉक स्पैरो, है ना, कॉक स्पैरो का हो जाएगा हेन स्पैरो। कॉक का क्योंकि अब, क्या होता है? फेमिनाइन हेन होता है ना। डॉग वुल्फ का क्या हो जाएगा? बीच वुल्फ। डॉग का फेमिनाइन होता है बीच। स्टेप ब्रदर का होगा स्टेप सिस्टर और ग्रैंडसन का होगा ग्रैंड डॉटर। इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स हम देखने वाले हैं आगे। चलिए रूल नंबर फाइव में चलते हैं। रूल नंबर फाइव क्या बोल रहे हैं वो देख लो। फॉरेन वर्ड्स एवं अन्य विविध शब्दों के Masculine एवं feminine gender नीचे दिए गए हैं, इनको किसी विशेष नियम के तहत परिवर्तित नहीं करते हैं। अब देखो ना, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स हम देख लेंगे, है ना, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स हम देख लेंगे जिसमें ना कोई रूल्स और ये जितने भी हमने रूल्स डिस्कस किया ना वो फॉलो नहीं होता, बल्कि उसमें थोड़ा सा अलग ही तरीके से उनका feminine gender बनता है, ठीक है। कौन कौन से वर्ड्स है? अब, अब ये जो वर्ड्स होंगे ना यही वर्ड्स इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है, क्योंकि ना इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो जो किसी विशेष रूल या इसके तहत नहीं बल्कि कैसे भी चेंज हो जाते हैं, है कि नहीं। देखो पहला है एडमिनिस्ट्रेटर। एडमिनिस्ट्रेटर का फेमिनाइन क्या हो जाएगा? एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेट्रिक्स। क्या होगा? एडमिनिस्ट्रेट्रिक्स। एडमिनिस्ट्रेट्रिक्स लगा है आपस, इसको विशेष ध्यान रखेंगे आप। एडमिनिस्ट्रेटर का एडमिनिस्ट्रेटरेज नहीं बता, बना, बताएंगे, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटरेज नहीं होता बल्कि एडमिनिस्ट्रेट्रिक्स होता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। एग्जीक्यूटर, एग्जीक्यूटर कोई भी काम को करने वाला, एग्जीक्यूट्रिक्स हो जाएगा, एग्जीक्यूट्रेज नहीं होगा, एग्जीक्यूट्रेज नहीं होगा, एग्जीक्यूट्रिक्स हो जाएगा, ठीक है। लैड मीन्स होता है एक तरह का लड़का, है ना, प्रजाति का, तो लैड का हो जाए लेश। अब ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स है ना, ये ऐसे वर्ड्स है ना, आप याद रखिएगा हमेशा, किसी भी, किसी भी competitive exams में ऐसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक है। लैड का क्या होगा? लेश होगा। चलिए आगे हम चलेंगे ऐसे कुछ और इंपॉर्टेंट वर्ड्स में। अगला वर्ड है प्रोसिक्यूटर। प्रोसिक्यूटर किसको बोलेंगे? प्रोसिक्यूटर मीन्स होता है एक तरह का अभियोक्ता या वकील जो होते हैं प्रोसिक्यूटर कहलाते हैं, है ना। उसका फेमिनाइन क्या हो जाएगा? प्रोसिक्यूट्रिक्स होगा, प्रोसिक्यूट्रेज नहीं होगा बल्कि प्रोसिक्यूट्रिक्स होगा। ये I R I x लगाकर जो जो वर्ड्स बन रहे हैं ना उसको विशेष ध्यान रखना है ना। सल्टन मतलब सुल्तान जो होती है ना उसका सुल्ताना होता है, ये भी एक english वर्ड है वैसे, सल्टन, है ना। सल्टन क्या क्या होगा? सल्टना या सुल्ताना हिंदी में, ठीक है। ये क्या है? सुल्तान या सुल्ताना आप लोग जानते हो, एक तरह का पदवी है, है ना। बोअर, बोअर मीन्स क्या होता है? एक तरह का सुअर का एक प्रकार है, पिग का, है ना। बोअर का हो जाएगा शो। ब्रदर का होता है सिस्टर, आप लोगों को पता है। कॉल्ट, कॉल्ट मीन्स होता है बछड़ा और उसका फेमिनाइन होगा फिली। ये याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है ना। डॉग का बीच होता है आपको पता है। बक, अब यहाँ पर एक और वर्ड दिख रहा होगा आप लोगों को, बक। बक मीन्स एक तरह का मृग, उसका फेमिनाइन होता है डो। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अर्ल, ये भी अब देख लीजिए, अर्ल, अर्ल का होता है काउंटेस। अब अर्ल क्या होती है भाई? ठीक है, ये इंग्लैंड में एक तरह का पदवी है, इंग्लैंड में एक तरह का पदवी है, है ना, वो उसको बोलते हैं अर्ल। अर्ल क्या हो जाएगा? काउंटेस। मॉन्क, मॉन्क मीन्स होता है साधु संत, है ना, तो उसका हो जाएगा नन, ठीक है, साध्वी, ये इंपॉर्टेंट है ना। मॉन्क का नन, मॉन्क का नन, साधु या आ, या संत, ठीक है। अगला है देख लीजिए आप गैंडर, ठीक है। गैंडर का क्या हो जाएगा? गूज। गैंडर का क्या हो जाएगा? गूज, गूज, ठीक है। ये एक तरह का हंस का प्रकार है, ठीक है। हार्ट का क्या हो जाता है? हार्ट भी एक तरह का हिरन का प्रकार है, हार्ट का हो जाता है रो। हॉर्स का होता है मेयर, किंग का होता है क्वीन, मैन का होता है वुमेन, मिस्टर का होता है मिस या मिस या मिसेस दोनों हो जाएगा, है ना। शीप का होता है ईव, शीप का, शीप मीन्स भेड़, है ना, तो मेल शीप को शीप बोलेंगे और फीमेल शीप को ईव बोलेंगे, ठीक है। सन का होता है डॉटर, अंकल से बनेगा आंट, और फॉक्स का बनेगा विक्सन। देख लो ये इंपॉर्टेंट है, फॉक्स आप लोग पता है लोमड़ी, उसका क्या होगा? Feminine gender विक्सन, ठीक है। ऑक्स का काउ होता है। जार, अब देखो ये इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या लिख रहा है आप लोगों को दिख रहा होगा, जार। जार क्या होता है ना, रूस का एक एक राजा है ना, ये एक तरह का पदवी है रूस का, रूस के राजा को जार बोला जाता था और बोला जाता है, ठीक है। तो जार का क्या होगा? जरीना। क्या हो जाएगा? जार का जरीना, ये पूछा जा सकता है, याद रखेंगे अब, जार का जरीना, ठीक है। हीरो का क्या होता है? हीरोइन होता है। आ, टेस्टेटर का क्या होता है? टेस्टेट्रिक्स हो जाता है, इस तरह जो टेस्टेट्रिक्स है ना, वसीयत करता है, टेस्टेट्रिक्स। बैचलर का क्या होगा? बैचलर का होगा मेट, ठीक है। बैचलर का ये ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जाता है, ठीक है, ये भी पूछा जाता है। बैचलर का क्या होगा? मेट होगा। और बॉय का क्या होगा? गर्ल। कॉक का हैंड, ड्रैक, ड्रैक मीन्स बतख। अच्छा, जो मेल बतख होता है ना उसको ड्रैक बोलते हैं, और जो डक बोलते हैं वो फीमेल बतख को बोलते हैं। ड्रोन, अब ड्रोन क्या दिख रहा है आप लोगों को? ड्रोन मतलब होता है आ, मक्खी, कौन सा मक्खी? नर मक्खी, और उसका अपोजिट हो जाएगा बी, ठीक है। जो हनी बी होता है तो बी मतलब वो फीमेल। बुल का काउ, फादर का मदर, और ब्राइड ग्रूम का ब्राइड, ठीक है। जेंटलमैन का होगा लेडी, ही का she, husband wife, lord lady, lord का lady, male female, nephew niece, ये कुछ कॉमन या इजी वर्ड्स है। विडोअर, अच्छा यहाँ पर आप देख लो दो अलग अलग और है। विडोअर का होता है विडो, विडोअर का क्या होगा? विडो, ठीक है, विडो मीन्स विधवा, ठीक है, और विडोअर मीन्स विडो। और विजार्ड मीन्स होता है जादूगर, और उसका फेमिनिन होगा वीच, क्या होगा? वीच, जादूगर नहीं, वीच, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो अभी इतने कुछ कुल हमने टोटल देखा, जितने भी वर्ड्स हमने देखा ना वो सारे वर्ड्स इंपॉर्टेंट है। एक और gender की हमने बात किया था, न्यूट्रल gender का। न्यूट्रल gender जेंडर्स क्या होते हैं? न्यूट्रल जेंडर्स ना जनरली जो नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं, है ना, नॉन लिविंग थिंग्स मतलब निर्जीव चीजें, उन उनको एग्जाम्पल के रूप में लिया जाता है या उसको न्यूट्रल gender के रूप में देखा जाता है। जैसे pen, paper, house, valley, city, country, इस तरह के जो भी नेम्स हैं उसको न्यूट्रल gender, मतलब ना तो वो फेमिनाइन है और ना तो वो Masculine है, ना तो वो मेल है ना तो वो फीमेल है, ठीक है। हालांकि this is not a thumb rule and there are always exception, हालांकि ये कोई ऐसा रूल नहीं है और कई सारे एक्सेप्शनल हमको इसमें देखने को मिलती है, लेकिन बेसिकली आप न्यूट्रल gender के रूप में इतना याद रखेंगे कि जो नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं ना, नॉन लिविंग थिंग्स निर्जीव चीजें, उनके नाम को ना या उनको एक न्यूट्रल gender के रूप में देखा जाता है।
ठीक है, सारे वर्ड्स को आप अच्छे से देखिए, समझिए और इसको अच्छे से याद कर लीजिए। किसी भी एग्जाम में आपको पूछे जा सकते हैं, जिस भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। ठीक है, सुपरवाइजर एग्जाम हो या vyapam में जितने भी एग्जाम्स होते हैं, सारे एग्जाम्स के लिए सारे वर्ड्स इंपॉर्टेंट है। चलिए तो फिर इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आई होप कि पूरे वर्ड्स, सारी चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर करिएगा और चैनल में अगर नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो जरूर शेयर करिए, जो भी फ्रेंड्स आपके किसी भी competitive exams की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी आप ग्रुप में हो तो वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इसी तरह के एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ और इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।